आप सभी का स्वागत है कंपटीशन Community के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। आज हम लोग current affairs सीरीज को फर्दर कंटिन्यू करते हुए 22 October से लेकर 2 November तक जितने भी महत्वपूर्ण राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय current affairs हुए वो हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो बिल्कुल, क्योंकि दिवाली की वजह से थोड़ा सा वीडियो उस समय नहीं आ पाई, थोड़ा सा लेट आ रही, लेकिन बिल्कुल परेशान नहीं होना है। जितने भी महत्वपूर्ण तथ्य होते हैं, अगर हम लोग वीडियो बाद में भी लाते हैं तो पुराने वाले भी आपको इंक्लूड करके मिलते हैं। तो बिल्कुल आराम से पढ़ना है, बिल्कुल विश्वास करके पढ़ना है, कुछ भी नहीं छूट रहा है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग लास्ट क्लास को रिवाइज करेंगे। तो जो हमारी लास्ट वीडियो थी उसमें जो हमने current affairs देखे थे वो रिवाइज करेंगे, उसके बाद आज के फ्रेश current affairs भी देखेंगे। तो पहले रिवीजन करते हैं। लास्ट क्लास का पहला क्वेश्चन देखें क्या था, किसे बावनवां दादा साहेब फाल्के पुरस्कार दिए जाने की घोषणा की है? तो आशा पारेख जी को, आशा पारेख जी को फिफ्टी सेकेंड बावनवां क्या मिला? दादा साहेब फाल्के पुरस्कार। पहला किसको मिला? देविका रानी जी को, ये भी मैंने बताया था। और इक्यावनवां, ये तो बावनवां है, इससे पहले फिफ्टी फर्स्ट किसको मिला था? रजनीकांत साहब को मिला था ना, रजनीकांत साहब। ठीक है, चलो नेक्स्ट बात करेंगे। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य को मिलेट को बढ़ावा देने के लिए पोषक अनाज अवार्ड 2022 दिया गया? पोषक अनाज अवार्ड छत्तीसगढ़ को दिया गया क्योंकि इनने मोटे अनाज यानी मिलेट को प्रमोट किया, यानी बहुत ज्यादा यहां पे किसानों को बिल्कुल प्रोत्साहित किया गया कि आप उगाओ, मोटा अनाज उगाओ, जिसमें रागी, कोदो, कुटकी शामिल है। और मैंने आपको बताया था ये पहला ऐसा राज्य है छत्तीसगढ़ जिसने मिनिमम सपोर्ट प्राइस, है ना, न्यूनतम समर्थन मूल्य पर मिलेट्स यानी मोटे अनाज को खरीदने वाला पहला राज्य कौन सा है? वो भी छत्तीसगढ़ है। ये भी बात मैंने आप सभी बच्चों को बता दी थी। तो इसका सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब है छत्तीसगढ़। तो किसको न्यूट्रिशन ग्रेन अवार्ड 2022 दिया है मोटे अनाज यानी मिलेट्स को प्रमोट करने के लिए, बढ़ावा देने के लिए? छत्तीसगढ़ को। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे, रिवीजन ही कर रहे हैं ना। किस राज्य ने राख का उपयोग करके गेंडों के लिए अबोड ऑफ द यूनिकॉर्न नाम से स्मारक बनाया है? असम। तो असम में, असम में जो काजीरंगा नेशनल पार्क है, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान है, वहां पर क्या था कि वहां से जो, जो गेंडे हैं तो उनका शिकारियों ने शिकार करने के बाद उनकी 2400 सींगों से ये लोग स्मगलिंग कर रहे थे, विदेशों में बेच देते, लेकिन इससे पहले ही पकड़ा गए। और फिर जो विभाग था उसने पकड़ने के बाद सारी जो सींग है 2400 इनको जलाया और फिर जो राख बनी उस राख से इन्होंने स्मारक बनाया है, जो कि आपके सामने स्क्रीन पर ये स्मारक बनाया। कहां बनाया? काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान में बनाया। और इसको नाम क्या दिया है? Abode of the unicorn. Abode मतलब होता है आपका निवास स्थान, ठीक है। तो अबोर्ड यानी निवास स्थान और यूनिकॉर्न यानी सिंगल हॉर्न वाला, तो एक सींग वाले गेंडे की बात हो रही है जिसके लिए काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान जाना जाता है। चले, हाल ही में किसे कर्मचारी राज्य बीमा निगम यानी एसिक का महानिदेशक यानी डायरेक्टर जनरल नियुक्त किया गया है? राजेंद्र कुमार साहब को नियुक्त किया गया। ये भी हमने लास्ट क्लास में देख लिया था। नेक्स्ट बात करें तो लास्ट क्लास का एक और क्वेश्चन हमने देखा था, हाल ही में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कहां पर integrated cryogenic engine manufacturing facility का उद्घाटन किया है? मैंने आप सब बच्चों को बताया था कि क्रायोजेनिक इंजन दुनिया के कुछ ही ऐसे देश हैं जिनके पास ये टेक्नोलॉजी मौजूद है क्रायोजेनिक इंजन बनाने वाली। क्यों? क्योंकि क्रायोजेनिक इंजन बहुत ही ज्यादा कम तापमान पर काम करते हैं, माइनस वन फिफ्टी डिग्री सेल्सियस पर ऑपरेट करते हैं। इनको इतने कम टेम्परेचर पर चलाना निश्चित रूप से एक बहुत बड़ा चैलेंज है और बेंगलुरु में इसकी फैसिलिटी इंडिया ने बनाई है। इंडिया ने कुछ समय पहले, कुछ साल पहले क्रायोजेनिक इंजन बनाकर कुछ वो जो कुछ ही देश हैं उसमें शामिल हो गया था, हमारा भारत भी। और अब तो बाकायदा हमने एक पूरी की पूरी फैसिलिटी बनाई है जहां पर बड़े स्तर पर क्रायोजेनिक इंजन बनेंगे, और ये कहां पर है? बेंगलुरु में, है ना। चलिए, तो बड़ी गर्व की बात है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आएंगे, तो ये भी हमने लास्ट क्लास में देखा था, टाटा स्टील ने कहां पर कदमा जैव विविधता पार्क का उद्घाटन किया है। जैव विविधता पार्क, तो मैंने आपको बताया था कि कदमा जो बायोडाइवर्सिटी पार्क है ये जमशेदपुर में, आपको मालूम है, ये भी मैंने बात बताई थी कि टिस्को यानी टाटा आयरन स्टील कंपनी 1907 में खोली गई थी जमशेदपुर में, और वहीं पर अभी ये कदमा बायोडाइवर्सिटी पार्क खोला गया जहां पर मेडिटेशन होगा, योगा जोन है, बर्ड वॉचिंग जोन है, मतलब कुल मिला के प्रकृति को ध्यान में रखते हुए ये पूरी चीज बनाई गई है और लोग यहां पर बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आ सकते हैं और लुत्फ उठा सकते हैं पर्यावरण का। बटरफ्लाई गार्डन वगैरह यहां पर मौजूद है। साढ़े तेरह एकड़ में यह बनाया गया है पूरा कदमा बायोडाइवर्सिटी पार्क। चले, हाल ही में भारत की तरफ से किसने संयुक्त समुद्री बल के वार्षिक प्रशिक्षण अभ्यास ऑपरेशन सदर्न रेडीनेस में भागीदारी की है? यह भी लास्ट क्लास में हमने देखा था। इसका सही जवाब क्या है? इसका जवाब है आईएनएस सुनैना। मैंने आपको बताया था कि एक कंबाइंड मैरीटाइम फोर्सेस चौंतीस देशों का चौंतीस देशों का एक ग्रुप है कंबाइंड मैरीटाइम फोर्सेस, और अलग अलग समय पर हम देखते हैं अलग अलग जगहों पर ये कंबाइंड मैरीटाइम फोर्सेस अलग अलग ऑपरेशन चलाता है। और इस बार जो ऑपरेशन हुआ वो सेशल्स में हुआ। कहां पे हुआ? तो सेशल्स, जो आपका सेशल्स है, ये जो देश है जो अफ्रीका में है, ये है अफ्रीका कॉन्टिनेंट, तो इससे ही जुड़ा हुआ सेशल्स। तो ये जो सेशल्स है यहीं पर इस बार ऑर्गेनाइज हुआ था कंबाइंड मैरीटाइम फोर्स का ऑपरेशन सदर्न रेडीनेस। और भारत इन चौंतीस देशों में शामिल नहीं है, मगर फिर भी भारत ने आईएनएस सुनैना नाम का अपना जहाज यहां पर पार्टिसिपेट करने भेजा, ये हमने देख लिया था। चलें नेक्स्ट क्वेश्चन, लास्ट क्लास में हमने क्या देखा, हाल ही में सऊदी अरब का नया प्रधानमंत्री किसे बनाया गया है? तो मोहम्मद बिन सलमान, जिनको एमबीएस बोलते हैं, इनको बनाया गया है। इससे पहले मैंने बताया था इनके जो पिता है सलमान बिन अब्दुल अजीज, ये राजा और प्रधानमंत्री दोनों थे, लेकिन अब वो प्रधानमंत्री के पद से हट गए हैं इनके पिता, और प्रधानमंत्री इनको बना दिया गया है मोहम्मद बिन सलमान को, जबकि राजा अभी भी इनके पिता ही हैं, यानी सलमान बिन अब्दुल अजीज ही राजा हैं। नेक्स्ट बात करेंगे, हाल ही में भारत सरकार ने किसे चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ के रूप में नियुक्त किया है? तो जो लेफ्टिनेंट जनरल अनिल चौहान साहब हैं, इनको बनाया गया है चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ। जबकि जो लेफ्टिनेंट जनरल मनोज पांडे साहब हैं, तो ये आपके सेना के अध्यक्ष हैं, जो भारतीय सेना है, भारतीय सेना के जो अध्यक्ष हैं वो ये हैं। चलिए नेक्स्ट बात करें, चलो, तो हाल ही में कौन सा, अच्छा जो चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ होता है वो आर्मी, वो नेवी, वो एयरफोर्स, सबका हेड जो होता है वो चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ होता है, ठीक है ना। नेक्स्ट बात करेंगे, हाल ही में कौन सा राज्य जनजातियों का विश्वकोश जारी करने वाला पहला राज्य बना है? ओडिशा बना है। तो मैंने आपको बताया था 3800 पेजेस का एनसाइक्लोपीडिया विश्वकोश बनाया ओडिशा ने, जहां पर इनकी जो जनजातियां हैं उनके इतने समय से, इतने दशकों से, सदियों से उल्टा कह लो, जो भी अनूठी परंपरा और ज्ञान है उसको इस एनसाइक्लोपीडिया में डाल दिया कि इससे पहले वो खो जाए, उनको लिख लो। तो ये भी लास्ट क्लास में देखा था। इसके अलावा लास्ट क्लास का एक और क्वेश्चन, हाल ही में किस देश की Samantha Cristoforetti international space station की कमान संभालने वाली पहली यूरोपीय महिलाएं बन गई हैं? तो ये इटली की है। 1998 में अंतरराष्ट्रीय अंतरराष्ट्रीय स्पेस स्टेशन को लॉन्च किया गया था और ये बहुदेशीय सहयोग परियोजना है। अलग अलग देश इसमें शामिल है, जिसमें अमेरिका है, जिसमें रूस है, जिसमें यूरोप है, इसके अलावा कनाडा है और जापान है। और हमने बात की कि अभी इसकी कमान कौन संभाल रही है, तो अभी संभाल रही इसकी कमान इटली की एक महिला समांथा। नेक्स्ट बात करें, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहां पर दुनिया के पहले सीएनजी टर्मिनल का शिलान्यास किया है? तो भावनगर गुजरात में शिलान्यास किया गया है। तो सीएनजी यानी कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, यानी कि मीथेन, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट, सीएनजी में सबसे इंपॉर्टेंट मात्रा में, सबसे बड़ी मात्रा में क्या होती है? मीथेन। और ये सीएनजी गैस अब जब किसी देश से हम लोग लाएंगे तो इस भावनगर में गुजरात में मौजूद टर्मिनल में हम लोग अनलोड कर देंगे गैस को, फिर पाइपलाइन के माध्यम से अलग अलग जो उद्योग हैं उनको ये गैस पहुंचा दी जाएगी। तो टर्मिनल में बस अनलोडिंग होगी। भावनगर गुजरात में ये टर्मिनल बनाया गया है, दुनिया का सबसे बड़ा सीएनजी टर्मिनल है। आओ, भारत का ही नहीं दुनिया का सबसे बड़ा। हाल ही में जयंती पटनायक का निधन हो गया, वे कौन थी? तो जयंती पटनायक राजनेता थी और जो राष्ट्रीय महिला आयोग की पहली अध्यक्ष यही थी। तो नेशनल वुमेन कमीशन की पहली अध्यक्ष कौन थी? जयंती पटनायक, और लोकसभा की सदस्य भी रह चुकी है, इनके बारे में भी पढ़ लिया था। हाल ही में किस देश के जुरोंग रोवर को मंगल ग्रह पर अरबों साल पहले आई बाढ़ के सबूत मिले हैं? तो हमने बात की थी कि जो चीन है, जो चीन है, चीन का पहला मंगल ग्रह पर जो मिशन है उसका नाम है तियानवेन। क्या नाम है? तियानवेन। और ये जो तियानवेन मिशन है इसमें ही हमने देखा कि एक रोवर, रोवर यानी मार्स की धरती, मार्स की जो सतह है, मार्स की जो सतह है उस पर उतरा ये जुरोंग रोवर, और अभी वहां पर अलग अलग सर्वे कर रहा है, एक्सपेरिमेंट कर रहा है जुरोंग रोवर। इस प्रकार चीन तीसरा ऐसा देश बन गया है अमेरिका और सोवियत संघ के बाद जिसने अपना रोवर सफलतापूर्वक मार्स पर, मंगल ग्रह पर उतार दी। <clears throat> चल नेक्स्ट बात करेंगे, हाल ही में चर्चा मेरा ऑपरेशन ऑक्टोपस किससे संबंधित है? देखो ऑपरेशन ऑपरेशन ऑक्टोपस में क्या था कि जो ईडी और एनआईए है, एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट और नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, इन लोगों ने Popular Front of India, Popular Front of India पे आरोप लगाते हुए कि आप आतंकवादी गतिविधियों से जुड़े हो तो इन पर कार्रवाई की, इनके अलग अलग सेंटर्स पर रेड डाली गई और इनके कई लोगों को पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया के अरेस्ट किया गया। यही ऑपरेशन का नाम है ऑपरेशन ऑक्टोपस। और किसने इसको संचालित किया है? तो ईडी और एनआईए ने इसको संचालित किया है, यह भी हमने बात कर ली। हाल ही में पर्यटन पर्व 2022 का आयोजन कहां किया गया है? तो पर्यटन पर्व 2022 का आयोजन मुंबई में किया गया और यहां पर अलग अलग राज्यों के जो शिल्प हैं, जो व्यंजन है, जो कला, जो संस्कृति है, उनको यहां पर एग्जीबिशन उसका लगाया गया, मुंबई में यह किया गया, ये भी हमने बात कर ली थी। देखिए लास्ट क्लास ही चल रही है, लास्ट क्लास का रिवीजन ही चल रहा है। जो बच्चों को लग रहा है हम लोग तेज चल रहे हैं, तेज नहीं चल रही, लास्ट क्लास का रिवीजन है, इसलिए थोड़ा सा पेस में चल रहा है। अभी फ्रेश current affairs भी आपके सामने आएगा। हाल ही में किसे वर्ष 2021 के लिए राष्ट्रीय लता मंगेशकर सम्मान प्रदान किया गया? तो 2021 के लिए राष्ट्रीय लता मंगेशकर सम्मान कुमार शानू जी को दिया गया। इससे पहले 2020 का किसको दिया गया था? आनंद मिलिंद जी को दिया गया था। 2 लाख का इसमें सम्मान दिया जाता है और ये मध्य प्रदेश सरकार देती, भले ही राष्ट्रीय बोल रहे हैं लेकिन देती मध्य प्रदेश सरकार है। उन्नीस सौ चौरासी से ये शुरू किया गया था सम्मान देना। लता मंगेशकर जी का जन्म इंदौर में उन्नीस सौ उनतीस में और मृत्यु इसी वर्ष 6 फरवरी 2022 को मुंबई में हुई। हाल ही में विश्व हरित अर्थव्यवस्था शिखर सम्मेलन, लास्ट क्वेश्चन आखिरी क्लास का यही था, विश्व हरित अर्थव्यवस्था शिखर सम्मेलन यानी वर्ल्ड ग्रीन इकोनॉमिक समिट कहां पर आयोजित हुआ? ये दुबई में आयोजित हुआ। और मैंने आप सब बच्चों को ये भी बात बता दी थी कि दुबई में ये आयोजित हुआ, इसका मकसद क्या है? देखो इसका मकसद इसके नाम में छुपा है, ग्रीन और इकोनॉमी। इसका क्या मतलब है कि अर्थव्यवस्था को भी आगे बढ़ाना है, लेकिन इस प्रकार की पर्यावरण को किसी प्रकार का नुकसान ना हो। तो यह है ग्रीन इकोनॉमी समिट। चलो अब हमको पढ़ना है जो हमारे फ्रेश current affairs हैं, तो जो हमारी वीडियो है अब हम लोग उसको फर्दर आगे बढ़ाते हैं, फ्रेश current affairs को शुरू करते हैं 22 October से 9 नवंबर 2 की सीरीज। चलें, सबसे पहला क्वेश्चन, हाल ही में गति शक्ति पोर्टल लॉन्च करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना? गति शक्ति पोर्टल मैं आपको बता दूं क्या है। गति शक्ति पोर्टल असल में यह कि अभी क्या होता है, जैसे किसी कंपनी को अप्लाई करना है, जैसे मान लो किसी कंपनी को अपना स्टील प्लांट खोलना है किसी राज्य में, तो क्या होगा, सबसे पहले तो जमीन का अधिग्रहण करो, उसके अलावा फिर अब जो आपका पर्यावरण मंत्रालय है उससे क्लियरेंस लो, अगर कोई पेड़ वगैरह काटना है उससे क्लियरेंस लो, और स्टील प्लांट खोल रहे हैं तो जाहिर सी बात है प्रदूषण का मुद्दा होगा, इसलिए पर्यावरण मंत्रालय से अलग अलग क्लियरेंस लो। इसके बाद फिर आपको स्टील मिनिस्ट्री से भी क्लियरेंस लेना पड़ेगा क्योंकि स्टील प्लांट खोल रहे हो। आपको जो कॉमर्स और इंडस्ट्री मिनिस्टर मिनिस्ट्री है उससे भी, जो वाणिज्य मंत्रालय उससे भी आपको क्लियरेंस लेना पड़ेगा। इसके अलावा जिस राज्य में खोल रहे हो उसके अलग अलग मंत्रालय होंगे, उनके विभाग और प्रोसेस होंगे। फिर जो नगर पालिका नगर निगम है उस क्षेत्र का, उससे परमिशन लो। यानी इतना ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस है कि कई सारी इंडस्ट्रियां इसलिए भारत में निवेश करती नहीं, और इसलिए गति शक्ति पोर्टल बनाया गया है। ये सिंगल विंडो एप्लीकेशन फॉर्म है, यानी कि यहां पर जिस कंपनी को खोलना है, कंपनी कोई भी कंपनी खोलनी, तो भाई आप यहां पर अप्लाई करो और यहां से क्या होगा, अलग अलग विभाग के पास ऑटोमेटिकली फिर एक एक स्टेप बाय स्टेप अपने पास ही एप्लीकेशन जाएगी। तो व्यक्ति को अलग अलग विभागों के पास जाकर उनकी जेबें गर्म करना अब जरूरत नहीं है। गति शक्ति पोर्टल के माध्यम से आप अप्लाई करो, अलग अलग मंत्रालय, केंद्र सरकार, राज्य सरकार और नगर पालिका, नगर निगम जो भी है, उन सबके पास ऑटोमेटिकली इसी पोर्टल से लिंक कर दिया गया, सबके पास ऑटोमेटिकली एप्लीकेशन जाएगा। इसका एक फायदा ये कि फास्ट ट्रैक हो जाएगा काम, फास्ट ट्रैक हो जाएगा, तेजी से काम होगा। भाई अब एक फाइल को उसी कंपनी वाले व्यक्ति को अलग अलग जगहों पर लेके नहीं जाना कि प्लीज हाँ कर दो, हाँ कर दो। और दूसरा भ्रष्टाचार कम होगा। क्यों? क्योंकि यहां पर साफ साफ दिखेगा कि भाई ठीक है, तीन स्टेज पार हो गई, तीन विभागों ने क्लियरेंस दे दिया, चौथा विभाग ने अटका के रखा है, यानी चौथा विभाग ही या तो भ्रष्टाचार कर रहा है, भाई क्यों अटका के रखे हो, तुम पैसा चाह रहे हो क्या, तो क्लियर कट सबको दिखेगा, क्योंकि ये पोर्टल सबको खुलेआम दिखेगा, तो कुल मिला के पता चल जाएगा कि कौन से विभाग से अटकी है बात, तो फिर उस विभाग के कर्मचारियों को दोषी बनाया जा सकता है।
तो एक तो भ्रष्टाचार कम होगा, ट्रांसपेरेंसी बढ़ेगी, पारदर्शिता बढ़ेगी, पता चलेगा ना भाई कौन रोक रहा है। तो कुल मिला के इस पोर्टल के ये सारे फायदे हैं। तो गति शक्ति पोर्टल, क्वेश्चन बोलता है गति शक्ति पोर्टल सबसे पहला राज्य जिसने लॉन्च किया है, तो गुजरात ने लॉन्च किया है, ये हमारा सही जवाब है। आप देखो तो उद्देश्य क्या है, आधारभूत संरचना संबंधी परियोजनाओं का त्वरित निष्पादन। तो इसमें धन, समय, लागत अब कम लगेगा, धन भी कम लगेगा, अलग अलग लोगों के पास जाना नहीं है, है ना, समय भी कम लगेगा, जल्दी काम हो जाएगा। तो ये गुजरात में ये चीज ओपन हुई है, देखो अच्छे से देख लो। तो क्या है इसका सही जवाब है गुजरात। नेक्स्ट बात करेंगे, आइए, हाल ही में किसे वर्ष 2021-22 का सर्वश्रेष्ठ पुरुष गोलकीपर चुना गया है? तो सर्वश्रेष्ठ पुरुष गोलकीपर चुना गया है पीआर श्रीजेश साहब को, और ये भारत के ही हैं। अलग ही देखो विराट कोहली जैसे थोड़े थोड़े दिख रहे हैं कि नहीं दिख रहे, तो तो कहने का मतलब है पीआर श्रीजेश साहब जो है वो सर्वश्रेष्ठ गोलकीपर का उनको अवार्ड मिला है। कितनी अच्छी बात है। चलो आ जाओ। अच्छा, सर्वश्रेष्ठ महिला गोलकीपर का अवार्ड किसको मिला है? सविता पूनिया जी को मिला है, और ये है सविता पूनिया, यहां पर देखो तो सविता पूनिया जी है सर्वश्रेष्ठ महिला गोलकीपर। तो सर्वश्रेष्ठ महिला गोलकीपर बोले तो वो भारत की सविता पूनिया है, कितने गर्व की बात है। और अगर सर्वश्रेष्ठ पुरुष गोलकीपर बोले वो भी भारत के, तो दोनों महिला और पुरुष में भारतीय गोलकीपर जीते हैं, पीआर श्रीजेश इनका नाम है। बहुत बढ़िया। पीआर श्रीजेश साहब ने इससे पहले और इनकी क्या क्या उपलब्धियां हुई, ये भी एग्जाम में इसलिए आएगा क्योंकि हाल ही की बात है। असल में क्या हुआ ना, टोक्यो ओलंपिक्स याद है आपको? टोक्यो ओलंपिक्स में भारतीय हॉकी टीम ने 41 साल बाद कोई मेडल जीता, ब्रॉन्ज मेडल जीता था। तो ये जो इन्होंने कांस्य पदक जीता, 41 साल बाद कोई पदक ओलंपिक्स में हॉकी की टीम को मिला, और इसलिए इसमें श्रीजेश साहब का बहुत बड़ा रोल था, बहुत इनने अच्छा काम किया, बहुत गोल बचाए, इसलिए इनको मेजर ध्यानचंद पुरस्कार भी दिया गया, जो कि स्पोर्ट्स का सबसे बड़ा अवार्ड है, स्पोर्ट्स में, स्पोर्ट्स फील्ड में सबसे बड़ा अवार्ड मेजर ध्यानचंद पुरस्कार भी इनको दिया गया। किसको? श्रीजेश साहब को। इसके अलावा और बड़ा पुरस्कार एक World Games athlete of the year, World Games athlete of the year, यहां तो हॉकी के अलावा कई सारे स्पोर्ट्स को देखते हैं कि किसमें बहुत कोई अच्छा कर रहा है, और उसमें श्रीजेश साहब को 2021 का एथलीट ऑफ the year का अवार्ड मिला है। मैं आपको बता दूं ये दूसरे भारतीय हैं जिनको World Games athlete of the year का सम्मान मिला है। इससे पहले World Games athlete of the year का सम्मान रानी रामपाल जी को मिला था। किसको मिला था? रानी रामपाल। रानी रामपाल कौन है? रानी रामपाल जो महिला हॉकी टीम है उसकी कैप्टन है। अब आप कंफ्यूज हो जाओगे, देखो सविता पूनिया गोलकीपर है, सर्वश्रेष्ठ गोलकीपर का अवार्ड किसको मिला है? सविता पूनिया, ये एक अलग बात है। सर्वश्रेष्ठ पुरुष गोलकीपर पीआर श्रीजेश। इसके अलावा पीआर श्रीजेश साहब को मेजर ध्यानचंद पुरस्कार और World Games athlete of the year 2021। लेकिन World Games athlete of the year 2020 किसको मिला? तो 2020 का World Games athlete of the year award मिला था रानी रामपाल जी को मिला था। और ये पहला कोई भी भारतीय व्यक्ति है जिसको World Games athlete of the year सम्मान मिला, पहला कोई भी, इनसे पहले कभी किसी को World Games athlete of the year किसी भारतीय को नहीं मिला, तो पहला भारतीय इनको मिला वो यही है। और दूसरा भारतीय कौन है? पीआर श्रीजेश। कितनी बड़ी बात है, है ना। तो लगातार दो सालों के दो सालों में हमारे लोगों को ही World Games athlete of the year मिला है।
आइए, October 2022 में किसने गेल इंडिया लिमिटेड के चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर का पदभार संभाला है? तो क्या बोलता है क्वेश्चन कि गेल, तो gas authority of India limited का कौन बना है भाई मैनेजिंग डायरेक्टर और चेयरमैन? तो संदीप कुमार गुप्ता साहब बने। चलें, 2026 तक इनका कार्यकाल रहेगा। गैस की सबसे बड़ी कंपनी है और ये एक महारत्न कंपनी। अगर मैं महारत्न की बात कर रहा हूं तो निश्चित रूप से आपको याद आना चाहिए कि करंटली अब हमारे देश में कितने महारत्न हैं, बारह महारत्न हैं। कुछ समय पहले मैंने आपको एक नाम बताया था कंपनी का, ये हमने current affairs में देखा था। जो बच्चे नियमित रूप से वीडियो फॉलो करते हैं उनको क्लिक करेगा, जो बच्चे नहीं देख रहे नियमित रूप से आपको देखना चाहिए। रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉर्पोरेशन, इसको महारत्न का दर्जा कुछ दिन पहले मिला और ये मैंने अपनी करंट अफेयर वीडियो में बताया था। और उसको मिलने के साथ अब कितने महारत्न हो गए, बारह। खैर, क्वेश्चन क्या बोलता है, gas authority of India limited का करंट चेयरमैन अब कौन बनाए गए हैं? संदीप कुमार गुप्ता साहब बनाए गए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे। हाल ही में किसने ईरानी कप 2022 का खिताब जीता? देखो ईरानी कप क्या होता है, ईरानी कप ये होता है कि जो रणजी ट्रॉफी में जो टीम जीती है ना, रणजी ट्रॉफी, रणजी ट्रॉफी घरेलू जो क्रिकेट होता है भारत में, उसमें सबसे बड़ा टूर्नामेंट, घरेलू टूर्नामेंट कौन सा है? रणजी ट्रॉफी। इसमें अलग अलग जो राज्य की टीम होती है वो खेलती हैं और पिछले साल की विजेता थी सौराष्ट्र। जो भी रणजी ट्रॉफी जीतता है उसको शेष भारत से फिर खिलाया जाता है और इसी मैच को, इसी टूर्नामेंट को ईरानी कप कहते हैं। तो ईरानी कप क्या होता है, रणजी ट्रॉफी में जो भी जीता, जो भी राज्य जीता, उसको रेस्ट ऑफ इंडिया, शेष भारत से खिलाओ, है ना। तो शेष भारत में बेस्ट बेस्ट प्लेयर होते हैं इंडिया के डोमेस्टिक वाले, और उनके साथ फिर रणजी ट्रॉफी की टीम को खिलाते हैं, है ना, जो जीता है, और इसी कप को कहते हैं ईरानी कप। और क्योंकि पिछले साल रणजी ट्रॉफी सौराष्ट्र जीता और इस बार उनका मुकाबला हुआ शेष भारत से ईरानी कप में, तो शेष भारत जीत की तरफ दिखा में। तो कौन जीता है? शेष भारत। तो हाल ही में किसने ईरानी कप 2022 का खिताब जीता है? शेष भारत ने जीता है। जो शेष भारत है उसके कैप्टन का नाम है हनुमा विहारी, शायद आप जानते हो, हनुमा विहारी शेष भारत के कैप्टन थे और यही जीते हैं, है ना। चलो अच्छा, ईरानी कप क्रिकेट की बात करें, फाइनल राजकोट में हुआ था, शेष भारत वर्सेस सौराष्ट्र हुआ था और शेष भारत इसको उनतीसवीं बार जीता। अब आप बोलोगे सर इतनी बार कैसे जीत गया? क्योंकि भाई शेष भारत तो ईरानी कप में हर बार खेलता है। समझो ईरानी कप में एक पोजीशन तो फिक्स है कि शेष भारत तो खेलेगा, दूसरा कौन खेलेगा? जो रणजी ट्रॉफी में जीतेगा। अच्छा, इस साल जो रणजी ट्रॉफी है उसमें कौन जीता? मध्य प्रदेश। तो इसलिए आप समझदार बच्चे हो, आपको मालूम है अगली बार ईरानी कप किस किस के बीच में होगा। सर अगली बार ईरानी कप शेष भारत और मध्य प्रदेश के बीच में होगा और तब देखेंगे कि कौन जीता है। मध्य प्रदेश ने पहली बार रणजी ट्रॉफी जीती है, आज तक कभी नहीं जीती थी ना, बहुत बड़ी बात है। 1934-35 में रणजी ट्रॉफी आई थी और आज तक कभी मध्य प्रदेश ने नहीं जीती थी, पहली बार जीत ली। खैर आइए, तो ईरानी कप में कौन जीता? शेष भारत जीता, उनतीसवीं बार जीता है। विजय हजारे, अच्छा क्योंकि रिसेंटली जो भी क्रिकेट की महत्वपूर्ण ट्रॉफी हुई है उसको भी एक बार देख लेते हैं। विजय हजारे ट्रॉफी 2021-22, किसने जीती? हिमाचल प्रदेश ने। क्या नाम है? विजय हजारे। रणजी ट्रॉफी मध्य प्रदेश ने जीती, अभी अभी मैंने आपको बताया। दिलीप ट्रॉफी, अगर आप बच्चे नियमित रूप से क्लास देखते हो तो ये वाली चीज आपसे गलत नहीं होनी चाहिए, क्योंकि हमने क्लास में किया था। याद करो कुछ दिन पहले मैंने बताया दिलीप ट्रॉफी, दिलीप ट्रॉफी किसने जीती है? पश्चिमी क्षेत्र ने जीती है। मुझे उम्मीद है कि सारी बातें क्लियर हैं। ईरानी कप शेष भारत ने जीता, विजय हजारे ट्रॉफी हिमाचल प्रदेश ने, रणजी ट्रॉफी मध्य प्रदेश ने और दिलीप ट्रॉफी 2022 किसने जीती है? पश्चिमी क्षेत्र ने जीती है। दिलीप ट्रॉफी जीती है, पश्चिमी क्षेत्र ने जीती। आइए अब नोबेल पुरस्कार को अभी घोषणा हुई है हाल ही में नोबेल पुरस्कारों की, तो इसलिए इस पर क्वेश्चन तो निश्चित रूप से बनता है। अलग अलग नोबेल पुरस्कार इस वीडियो में हम लोग अलग अलग क्वेश्चंस के माध्यम से देखेंगे। हाल ही में किसे वर्ष 2022 का साहित्य का नोबेल पुरस्कार दिया गया? तो नोबेल पुरस्कार अगर मैं आपको बताऊं 1901 में, 1901 में नोबेल पुरस्कार की घोषणा हुई कि भाई हाँ हम देंगे, और पांच इसकी कैटेगरी रखी गई। शुरू में कितनी रखी गई? पांच, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मेडिसिन, फिर पीस यानी शांति के क्षेत्र में, और लिटरेचर यानी साहित्य के क्षेत्र में। ये पांच कैटेगरी में 1901 में दिया जाना शुरू किया। मैं आपको बताऊं इसको क्यों नोबेल प्राइज बोलते हैं। असल में एक व्यक्ति थे जिनका नाम था एल्फ्रेड नोबेल। एल्फ्रेड नोबेल ने डायनामाइट का आविष्कार किया। डायनामाइट का आविष्कार इनने क्या सोच के किया कि जो पहाड़ वगैरह होते हैं उनको ब्लास्ट करेंगे, रास्ते बड़ा तेजी से बनेंगे। अच्छे काम के लिए इन्होंने सोचा कि तेजी से रोड वगैरह बनेंगे, पहाड़ों को तोड़ेंगे, बहुत तेजी से डेवलपमेंट होगा, अभी बहुत मुश्किल होती है तोड़ने में, तो डायनामाइट इन्होंने आविष्कार किया। लेकिन समय के साथ इनको बहुत पैसा मिलने लगा, लेकिन डायनामाइट का इस्तेमाल फिर युद्धों में होने लगा, लोगों को मारने के लिए होने लगा। कई लोग जब मरने लगे तो अल्फ्रेड नोबेल गिल्ट में आ गए कि यार मैंने एक ऐसी चीज़ बना दी जो मैं अच्छी चीज़ बनाई थी, लेकिन ये तो लोगों को उल्टा नुकसान पहुंचा रही है, लोगों को तो मारा जा रहा है। और तभी फिर उन्होंने एक वसीयत लिखी, उस वसीयत में लिखा कि मेरे मरने के उपरांत मेरा जो मैंने जीवन में पैसा कमाया, बहुत पैसा कमा लिया था क्योंकि डायनामाइट बहुत बिक रहा था, तो जितना मैंने पैसा कमाया है उसकी वसीयत बनाई कि भाई अलग अलग पांच कैटेगरी में इनको सम्मान दिया जाए। तो यही है नोबेल प्राइज। लेकिन आगे चल के हम देखते हैं, आगे चल के हम देखते हैं कि साल उन्नीस सौ अड़सठ में, साल उन्नीस सौ अड़सठ में एक नई कैटेगरी इसमें जोड़ दी गई। तो साल उन्नीस सौ अड़सठ में एक नई कैटेगरी इसमें जोड़ दी गई और इकोनॉमिक्स के फील्ड में भी दिया जाने लगा। वो बात वाली बात हम आगे देखेंगे जब हम लोग नोबेल प्राइज में वीडियो आगे बढ़ाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कुछ देर बाद, कुछ देर बाद, है ना। तो चलो अभी आ जाते हैं। हाल ही में किसे वर्ष 2022 का साहित्य का नोबेल पुरस्कार दिया गया है? तो साहित्य का नोबेल पुरस्कार दिया गया है एनी एर्नॉक्स जी को। तो ये बेसिकली एक फेमिनिस्ट राइटर है, महिलाओं के अधिकारों के बारे में लिखती हैं। क्या नाम है? एनी एर्नॉक्स इनका नाम है। साहित्य का नोबेल इनको मिला है। प्रथम पुरस्कार साहित्य में या कोई भी नोबेल जो सम्मान दिए गए थे पांच कैटेगरी में उन्नीस सौ एक से हम देखते हैं शुरू किया गया। इसमें कितना राशि है? दस million Swedish kronor. Swedish kronor जो करेंसी है ना, तो ये अगर मैं भारतीय रुपया में कन्वर्ट करूं तो साढ़े सात करोड़ रुपए मिलते हैं अगर कोई नोबेल प्राइज जीतता है तो।
अब आपके मन में डाउट आ रहा होगा कि सर जब नोबेल प्राइज शेयर किए जाते हैं, मतलब और भी जैसे तीन लोगों को मिल गया, दो लोगों को मिल गया, फिर तो फिर जो अवार्ड राशि है वो तीन लोगों में स्प्लिट होती है। फिर ऐसा नहीं कि सबको साढ़े सात मिलेगा, नहीं, साढ़े सात करोड़ तीन लोगों में डिवाइड होगा, है ना, बराबरी के रूप से। तो खैर इनको तो अकेले ही मिला है, तो एनी एर्नॉक्स जी को, एनी एर्नॉक्स जी को साढ़े सात करोड़ यानी दस मिलियन स्वीडिश क्रोनोर जो वहां का करेंसी है, वहां की मुद्रा है, वो मिला। और स्वीडिश एकेडमी ये सम्मान देती है। क्यों इनको ये सम्मान दिया गया? साहस और नैतिकता के साथ सामाजिक प्रतिबंध उजागर करने के लिए, मुख्य रूप से महिलाओं के अधिकारों को इन्होंने उजागर किया था, एनी एर्नॉक्स। चलें नेक्स्ट बात करें तो प्रतिवर्ष भारतीय वायुसेना दिवस कब मनाया जाता है? आठ October को मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है भाई, आओ पढ़ते हैं। तो आठ October क्यों भारतीय वायुसेना दिवस? स्थापना देखो, रॉयल एयरफोर्स असल में आठ October उन्नीस सौ बत्तीस को स्थापित हुई। रॉयल क्योंकि उस समय हम लोग ब्रिटिशों के कब्जे में, हमें आज़ादी तो मिली नहीं है, तो रॉयल एयरफोर्स आठ October उन्नीस सौ बत्तीस को स्थापित हो जाती है। और जब हम लोग गणराज्य बन जाते हैं, हमको आज़ादी मिल गई, हम लोगों का संविधान लागू हुआ, गणराज्य बने, ऐसी स्थिति में रॉयल शब्द को हटा दिया जाता है। तो रॉयल शब्द हमारे गणराज्य बनने के बाद हटा दिया और फिर अब हम हो गए भारतीय वायुसेना। और भारतीय वायुसेना का दिवस कब मना रहे हैं? आठ October को, क्योंकि आठ October उन्नीस सौ बत्तीस को ही हम रॉयल एयरफोर्स के माध्यम से स्थापित हुए थे। चलें, भारतीय वायुसेना दुनिया की चौथी सबसे बड़ी वायुसेना है। इनका ध्येय वाक्य क्या है? नभः स्पर्श दीप्तम। नभः स्पर्श दीप्तम क्यों? इसका मतलब समझेंगे तो समझ में आ जाएगा। आकाश को गौरव के साथ छूना। असल में जब ये असल में भगवत गीता से उठाया हुआ एक वाक्य है। भगवत गीता में जब हम देखते हैं महाभारत का समय चल रहा है और अर्जुन विचलित होते हैं कि मैं अपने सगे संबंधियों पर कैसे हथियार उठाऊं, ये भीष्म पितामह हैं जिनकी गोद में हम खेले हैं, ये गुरु द्रोणाचार्य हैं जिनसे हमने शिक्षा प्राप्त की, और ये कौरव, इनने निश्चित रूप से बहुत ज्यादा बेकार कर्म किए हैं, लेकिन है तो मेरे भाई। तो जब वो विचलित होते हैं, वो हथियार नहीं उठा पाते, और तब श्री कृष्ण उनको जो ज्ञान देते हैं, जिसको हम लोग गीता ज्ञान बोलते हैं, तब श्री कृष्ण जब अपने विष्णु जी के अवतार में आते हैं, भगवान के अवतार में आते हैं, और उनका आकार तेजी से बड़ा होता है, वो बड़े होते जाते हैं आकाश की तरफ, और तभी आकाश को गौरव के साथ छूते हैं। तो उसके लिए एक जो वाक्य लिखा हुआ है भगवत गीता में, नभः स्पर्श दीप्तम, और इसको देखकर अर्जुन डरने लगते हैं कि मैं क्या देख रहा हूं अपने सामने। तो ये नभः स्पर्श दीप्तम इसलिए चुना गया है कि यानी कि भारतीय वायुसेना का आकार इतना बड़ा है, इतनी बड़ी है भारतीय वायुसेना कि दुश्मन डरे। जैसे अर्जुन डर गए थे ना श्री कृष्ण का अवतार देखते, तो वैसे यहाँ पे यही कहानी है कि डरें दुश्मन। To touch the sky with glory, नभः स्पर्शम दीप्तम। आठ October उन्नीस सौ बत्तीस को स्थापित हुई रॉयल एयरफोर्स, उसी के नाम पे हमने देखा आठ October को भारतीय वायुसेना दिवस। हाल ही में किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में एंटी डस्ट अभियान चलाए जा रहे हैं? देखो भाई, दिल्ली में दिल्ली में बहुत बुरी स्थिति होती है। मैं पर्सनली दिल्ली में दो साल रहा हूं, मैं आपको यकीन से एक बात बताऊं, खास तौर पे दिवाली के बाद जब इतने ज़्यादा पटाखे वटाखे जलाए जाते हैं, इतने ज़्यादा स्तर पे, अब तो खैर बहुत बहुत फाइन भी लिया जाता है, लेकिन जब दिवाली के बाद आप दिल्ली जाओ तो वहाँ पर निश्चित रूप से आपको 20-30 मीटर तक कुछ नहीं दिखेगा। बिल्कुल लोग आपके बगल में होंगे तो नहीं दिखेंगे, क्योंकि इतना ज़्यादा इतना ज़्यादा कोहरा होता है, लोग ही नहीं दिखते, बहुत ज़्यादा विजिबिलिटी इशू होता है, बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। तो सोचो ऐसी स्थिति, कई बार गाड़ियों के एक्सीडेंट हो जाते हैं। तो नई दिल्ली में ही एंटी डस्ट कैंपेन शुरू किया गया है, खास तौर पर जो कंस्ट्रक्शन साइट है वहां पर जो डस्ट है उसको रोकने के लिए। आओ नेक्स्ट बात करेंगे तो एंटी डस्ट अभियान शुरुआत नई दिल्ली, समय अवधि 6 October से 6 नवंबर तक ही चलाया जाएगा। उद्देश्य निर्माण कार्य स्थल पर डस्ट धूल को रोकना, शीतकालीन प्रदूषण रोकने के लिए पहला कदम। तो सर्दियों में तो वैसे ही कोहरा हो जाता है, प्लस ये पॉल्यूशन वाला कोहरा, डबल कोहरा, बहुत हालत खराब। हाल ही में किसने advance supervisory monitoring system Daksh launch किया है? तो इसका सही जवाब है आरबीआई। ध्यान से सुनना, दक्ष है क्या? देखो क्या आपने वो केस सुना होगा, नीरव मोदी और मेहुल चौकसी, ये लोग पंजाब नेशनल बैंक को 12,000 करोड़ रुपए का फ्रॉड करके चूना लगा के चले गए। और इससे पहले इनके पापा विजय माल्या 9,000 करोड़ रुपए का चूना 17 बैंकों से पैसे लेके वो भी फरार, लंदन में बैठे। और भविष्य में ऐसी कोई चीज ना हो इसके लिए दक्ष सिस्टम बनाया गया। तो जितने भी बड़े लोगों का एप्लीकेशन, बड़े लोन्स का, कि बड़ा अमाउंट का कोई लोन अप्लाई करेगा ना कि इतना इतना अमाउंट चाहिए, तो दक्ष सिस्टम के ही थ्रू अब मॉनिटरिंग होगी, जहां पर आरबीआई और सारे अधिकारी देख पाएंगे कि भाई किस बैंक में कितना एप्लीकेशन आया है और क्या वहां पर सारे प्रोसेस फॉलो हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं, ताकि भविष्य में ऐसी घटना ना हो। असल में क्या है ना, नीरव मोदी ने कितना बड़ा इतना नुकसान कैसे दे दिया, तो क्योंकि मेहुल चौकसी पंजाब नेशनल बैंक का ही एक अधिकारी था, तो मेहुल चौकसी पंजाब नेशनल बैंक का अधिकारी था, उसने ही बताया ऐसे ऐसे करो, तो मिली भगत हो गई। लेकिन आगे ऐसी कोई मिली भगत ना हो इसलिए आरबीआई ने डाल दिया कि भाई ये दक्ष पोर्टल पर बड़े जितने अमाउंट के लोन्स होंगे यहां पर अप्लाई करो और हम देखेंगे कि सारे प्रोसेस फॉलो हो रहे हैं कि नहीं, ताकि भविष्य में बिना कोई अच्छे प्रॉपर गारंटी के किसी को लोन ना दिया जाए। तो आरबीआई का सिस्टम है, है ना। आरबीआई के करंट गवर्नर का नाम क्या है? शक्तिकांत दास। क्या नाम है? आरबीआई करंट गवर्नर का नाम क्या है? शक्तिकांत दास इनका नाम है। चलें नेक्स्ट बात करेंगे, 36वें राष्ट्रीय खेलों में कौन योगासन में स्वर्ण जीतने वाली पहली महिला खिलाड़ी बनी है? तो पहली खिलाड़ी की बात कर लें तो योगासन में स्वर्ण जीता है, तो सोचो योग में स्वर्ण जीता है, कहां पर? राष्ट्रीय खेल। राष्ट्रीय खेल में इतने बड़े बड़े प्रतिद्वंदी आते हैं और फिर भी आपने गोल्ड जीत लिया, तो क्या नाम है? पूजा पटेल नाम है। और निश्चित रूप से अलग अलग मंचों पर भारत को गौरवांकित कर चुकी है। क्या नाम है? पूजा पटेल। मेडल से ही समझ जाओ कितना गौरवांकित किया है। 36वां राष्ट्रीय खेल आयोजन कहां हुआ? गुजरात के छह शहरों में इसका आयोजन किया गया। इसका शुभंकर कौन था? तो जो इसका मैस्कट था, मैस्कट वो क्या था? सावज, एशियाई शेर। अब भाई गुजरात तो मालूम है आपको, गुजरात के गिर जंगल है ना, जो गिर जंगल है वो जाने ही जाते हैं शेर के लिए। तो ये है सावज शेर और यही मैस्कट था छत्तीसवें नेशनल गेम्स का। इसको देखो, अरे बाप रे कितना ज्यादा एनर्जेटिक है, इसमें ज्यादा जोश आ रहा है। चलो इधर ध्यान देंगे।
छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल। अच्छा, 1924 में भारतीय ओलंपिक खेल, इनका आयोजन कहां हुआ? लाहौर में। और हम देखते हैं कि 1940 में इन्हीं भारतीय ओलंपिक खेल का नाम क्या कर दिया गया? राष्ट्रीय खेल। क्योंकि भारतीय ओलंपिक खेल कंफ्यूज करता था ना, ओलंपिक से मिक्सचर हो जाता था, इसलिए इसको क्या कर दिया? नेशनल गेम, राष्ट्रीय खेल। कब किया? 1940 में। सबसे पहली बार राष्ट्रीय खेल कब हुए? तो जाहिर सी बात है मैंने बता दिया भारतीय ओलंपिक खेल, भाई नाम चेंज हुआ है, लेकिन सबसे पहले तो 1924 में लाहौर में हुए ना। तो 1924 में भारतीय ओलंपिक खेल आयोजन लाहौर में हुआ और 1940 में इनका इनाम राष्ट्रीय खेल पड़ा। 36वें राष्ट्रीय खेल में योगासन पहली बार शामिल हुआ और पूजा पटेल जी जो गुजरात से ही, इनको स्वर्ण पदक मिला है। ये मैंने बात डिस्कस करवा दी, बिल्कुल परेशानी होना। अभी हम पूरी क्लास को महत्वपूर्ण क्वेश्चन जितने हैं ना हमारे सारे सबको रिवाइज भी करने वाले हैं। आओ, हाल ही में किस एक व्यक्ति संगठन को नोबेल शांति पुरस्कार 2022 नहीं दिया गया? क्वेश्चन अच्छे से देखो, बोलता है नहीं दिया गया है, तो मेमोरियल इसको दिया गया है, सेंटर फॉर सिविल लिबर्टीज को दिया गया और एलेस बियालियात्स्की को भी दिया गया है। तो एलेस बियालियात्स्की को भी दिया गया है। ऐसे ऐसे नाम होते हैं इनके, है ना, जो नो लोग होते हैं ये रूस, यूक्रेन, बेलारूस के ऐसे ऐसे इनके नाम होते हैं। बियालियात्स्की देख रहे हो। मैं आपको बता दूं कि इसमें किसको नहीं दिया गया है, तो प्रतीक सिन्हा को नहीं दिया गया और यही यहाँ पे सही आंसर है, क्योंकि क्वेश्चन बोलता है नहीं दिया गया, तो प्रतीक सिन्हा को नहीं दिया गया। इनके बारे में बात करें तो एलेस बियालियात्स्की ये कौन है? असल में बेलारूस, जो बेलारूस जो देश है बेलारूस, तो जो बेलारूस जो देश है वहां पे उन्नीस सौ चौरानवे में एक आता है प्रेसिडेंट, राष्ट्रपति, जिसका नाम होता है अलेक्जेंडर लुकाशेंको, और आज तक वो राष्ट्रपति बना हुआ है। वो एक प्रकार से तानाशाह है। और यहां पर बेलारूस में हम देखते हैं कोई लोकतंत्र जिंदा नहीं है। यहां पर हर बार राष्ट्रपति के रूप में यही नियुक्त होता है, जितने भी इसके विरोधी होता है मार देता है। जैसे पुतिन रूस में है ना, वैसे ही आप मान के चलो बेलारूस में कौन है? अलेक्जेंडर लुकाशेंको, और ये तानाशाह बन के बैठा है। और इसके खिलाफ आवाज किसने उठाई है? इसके खिलाफ आवाज उठाई हमारे बियालियात्स्की साहब ने, और इनको इसके लिए अलेक्जेंडर लुकाशेंको ने जेल में डाल दिया। ये कई कई समय से ये जेल में ही बंद है। कौन? हमारे बियालियात्स्की साहब। लेकिन इनको अभी क्या दिया गया है? इनको दिया गया है नोबेल प्राइज दिया गया है। कौन सा नोबेल प्राइज दिया गया है? शांति वाला नोबेल प्राइज दिया गया है। आज की क्लास में मैंने आपको बताया था साहित्य का नोबेल प्राइज हमने देख लिया था ना, तो साहित्य का नोबेल प्राइज हमने ऑलरेडी देख लिया था जो एर्नॉक्स मैडम को मिला था, एनी एर्नॉक्स। और अब हम क्या बोल रहे हैं, नोबेल पुरस्कार 2022 ऑस्लो नॉर्वे में दिया जाता है। अच्छा, मैं आपको बता दूं 1901 में नोबेल प्राइज हमने बोला शुरू हो गए, घोष देना शुरू हो गया 1901 में। ये बात हो गई थी हमारी, जी सर हो गई थी 1901। चलो अब ये कहां पर दिए जाते हैं, तो सुनिएगा सुनिएगा, एक कैटेगरी को छोड़कर, जो शांति का नोबेल प्राइज है उसको छोड़कर बाकी के जो पांच अवार्ड हैं वो दिए जाते हैं कहां पर दिए जाते हैं? वो दिए जाते हैं स्वीडन में। स्वीडन की राजधानी है स्टॉकहोम, वहां पर दिए जाते हैं पांच कैटेगरी में। तो पांच क्षेत्रों में दिए जाते हैं स्टॉकहोम स्वीडन में। जबकि जो शांति का नोबेल प्राइज है, जो शांति का नोबेल प्राइज है वो दिया जाता है ओस्लो, जो कि राजधानी है नॉर्वे की, जहां पर यह दिया गया। किस किस को दिया गया? एक तो बियालियात्स्की साहब को दिया गया, बेलारूस के मानवाधिकार संगठन के मेंबर। इसके अलावा किसको दिया गया? मेमोरियल, ये एक रूसी मानवाधिकार संगठन है। जब पुतिन ने यूक्रेन पर हमला किया तो मेमोरियल, जो कि रूस में मानवाधिकार संगठन, इसने आवाज उठाई और पुतिन ने इस पर प्रतिबंध लगा दिया, इसके लोगों को गायब करवा दिया। लेकिन मेमोरियल संस्थान को उसके साहस के लिए दिया गया है नोबेल सम्मान शांति का। इसके अलावा सेंटर फॉर सिविल लिबर्टी, ये यूक्रेन का है, अगेन ये भी मानवाधिकार संगठन है, इसने पुतिन के खिलाफ आवाज उठाई, लेकिन क्योंकि यूक्रेन में है तो पुतिन इसका कुछ बिगाड़ नहीं पा रहा है इस संगठन का। इन तीनों को मिला है नोबेल शांति सम्मान। नोबेल शांति सम्मान ओस्लो नॉर्वे में दिया जाता है, ठीक है ना, ठीक। अच्छा, कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है, मैं बार बार आपको बोल रहा हूं, जो इकोनॉमिक्स का, जो आपका इकोनॉमिक्स का, जो आपका इकोनॉमिक्स का नोबेल प्राइज है वो बाद में आएगा। 1968 में वो स्थापित होगा इकोनॉमिक्स का नोबेल प्राइज। पांच कैटेगरी पहले ही स्थापित हो गई थी, कौन कौन? फिजिक्स, केमिस्ट्री, मेडिसिन और आपका एक हो गया लिटरेचर यानी साहित्य और एक हो गया शांति। ये 1901 में हमने देखा कि इसको दिया जाना शुरू हो गया इन पांच कैटेगरी में। लेकिन ये जो शांति का है ये कहाँ दिया जाता है? नॉर्वे ऑस्ले, ऑस्लो में दिया जाता है, ठीक है, ये हमारी बात हो गई। बाकी चार कहाँ दिए जाते हैं? स्वीडन में। फिर आगे चल के 1968 में इकोनॉमी का भी नोबेल प्राइज दिया जाएगा और ये भी दिया जाएगा कहाँ पर? आ, स्वीडन में, है ना, तो स्वीडन में ये भी दिया जाएगा। चल नेक्स्ट बात करें, प्रतिवर्ष भारत में वन्य जीव सप्ताह कब मनाया जाता है? तो वन्य जीव सप्ताह प्रतिवर्ष मनाया जाता है 2 से 8 October. इसका काम होता है जागरूकता फैलाना। क्या काम होता है? जागरूकता फैलाना इसका काम होता है। तो वन्य जीव सप्ताह 2 से 8 October, शुरुआत 1956। कारण क्या है? जानवरों और पौधों के जीवन के संरक्षण को बढ़ावा देने के लिए अवेयरनेस प्रोग्राम, जागरूकता कार्यक्रम। हाल ही में किस राज्य के मोढेरा गांव को देश का पहला सौर ऊर्जा संचालित गांव घोषित किया गया है? तो ये जो मोढेरा गांव है ये असल में गुजरात में। मैं आपको इसके बारे में पूरी जानकारी दे देता हूं। जो मोढेरा गांव है वो कहां पर है? गुजरात में है। और यहां पर लगभग सभी जो घर हैं गांव में, वहां पर छत पर लगा है आपका सोलर पैनल। 1300 सोलर मतलब घरों में, 1300 घरों में सोलर पैनल लगे हुए हैं। इसके अलावा एक बहुत बड़ा सोलर प्लांट भी यहां पर मौजूद है। तो कुल मिला के सोलर प्लांट और घरों में जो रूफटॉप जो सोलर पैनल मौजूद है, इसकी वजह से ही मोढेरा देश का पहला सौर ऊर्जा संचालित गांव बन चुका है। और 9 October 2022 को पीएम मोदी द्वारा इसकी घोषणा की गई। तो देखो ये 9 October, इससे मैं ये भी बताना चाह रहा हूं आपको कि कोई ऐसे क्वेश्चन जो हमारे पुराने थे लेकिन वो तब हमारी वीडियो में नहीं आ पाए, तो हम लोग उसको आगे ले लेते हैं। तो इससे ये भी पता चलता है कि बिल्कुल परेशानी होने, सारी चीज़ें हम कवर करते रहते हैं। अच्छा, अब ये कौन सी टेक्नोलॉजी पर बेस्ड है? तो क्योंकि छत्तीसगढ़ की बात करें या आजकल Current Affairs की बात करें, कभी कभार स्तर अच्छा भी आ जाता है। तो BESS battery energy storage system का उपयोग इसमें किया जाएगा। बैटरी एनर्जी स्टोरेज सिस्टम में क्या होता है, ये ऐसी बैटरी है कि जहां से भी जो भी तरीके से इनको एनर्जी मिलेगी अपने पास स्टोर कर लेते हैं। क्या होता है ना, इससे पहले जो एक ऑर्डिनरी बैटरी होती है वो केवल एक सोर्स से ही एनर्जी को ले पाती है। जैसे कि मान लो कोई सोलर प्लांट है, वहां पर बैटरी लगी है, तो वो सोलर प्लांट से जो बैटरी में जाएगा एनर्जी बस वो वही स्टोर करेगा। लेकिन जो बैटरी एनर्जी स्टोरेज सिस्टम है BESS, जिसको बेस बोलते हैं, इसमें सौर ऊर्जा से भी वो एनर्जी ले लेगा। अगर कोई विंड प्लांट लगा है तो उसकी एनर्जी भी सेम बैटरी में जाएगी। अगर कोई कोयले से संचालित कोई मान लो कोई पावर प्लांट है जिसे कोयले से बिजली बनती है जो, तो वो बिजली भी अपने पास स्टोर कर सकते हैं। यानी ये ऐसी बैटरी हैं जो तमाम प्रकार के सोर्स से, तमाम प्रकार से जो आपके संयंत्र हैं उनसे एनर्जी को स्टोर करने में सक्षम है। बैटरी एनर्जी स्टोरेज सिस्टम इनका नाम है। खैर आपको बस इतना जानना है, इंडिया का पहला सोलर पावर्ड विलेज कौन सा है? मोढेरा। आओ नेक्स्ट बात करें, हाल ही में किसे FIH पुरुष प्लेयर ऑफ द ईयर चुना गया? अब आप बोलोगे सर हमको समझ में नहीं आ रहा, थोड़ी देर पहले आपने बोला था सर FIH और आपने वहां पे गोलकीपर बोले, तो बस तो आप तो समझ गए भाई। पहले हमने बोला था सर्वश्रेष्ठ गोलकीपर, तो हमने बोला PR Sreejesh, और वो है गोलकीपर। और याद कीजिए वहां पर हमने महिला की भी बात की थी तो हमने बोला सविता पूनिया, लेकिन वो भी क्या है, गोलकीपर। अगर क्वेश्चन आता है सर्वश्रेष्ठ गोलकीपर FIH का, तो गोलकीपर में पुरुषों में PR Sreejesh, महिला में सविता पूनिया, दोनों भारत से। लेकिन अगर मैं बोलूं कि सर्वश्रेष्ठ प्लेयर, गोलकीपर नहीं, हॉकी का सर्वश्रेष्ठ प्लेयर FIH का 2021-22 का कौन, तो हरमनप्रीत सिंह। तो ये है हरमनप्रीत सिंह। अब देखो कितनी खुशी की बात है कि सर्वश्रेष्ठ गोलकीपर भी भारतीय हैं, भले पुरुष या महिला कैटेगरी हो, और सर्वश्रेष्ठ पुरुष प्लेयर भी भारतीय हरमनप्रीत सिंह। लेकिन सर्वश्रेष्ठ प्लेयर महिला में जब हम देखते हैं तो यहां पर है फेलिस एल्बर्स, और ये नीदरलैंड की है, ठीक है ना। तो सर्वश्रेष्ठ प्लेयर हॉकी की, लेकिन महिला तो वहां पर भारतीय नहीं है। बाकी दोनों गोलकीपर जो हैं सर्वश्रेष्ठ वो भारतीय पुरुष और महिला में, और सर्वश्रेष्ठ प्लेयर वो भी भारतीय हरमनप्रीत सिंह। चलें, है ना, हरमनप्रीत सिंह। चलें, भारत की मुमताज खान को FIH rising star of the year का सम्मान मिला। तो FIH rising star of the year का सम्मान किसको मिला है? मुमताज खान। तो ये भी दिमाग में रखेंगे। तो एक हो गए गोलकीपर तो PR Sreejesh और सविता पूनिया, ये सर्वश्रेष्ठ पुरुष और महिला गोलकीपर। नेक्स्ट बात करते हैं, फिर हमने बोला सर्वश्रेष्ठ प्लेयर है तो प्लेयर बोला है, गोलकीपर नहीं बोला, प्लेयर बोला हरमनप्रीत सिंह पुरुष में, है ना, इस पे क्वेश्चन आ सकता है। और फिर हमने बोला राइजिंग स्टार तो मुमताज खान। आइए, हाल ही में किसने IBSF world billiards championship में 25वां विश्व खिताब जीता है? तो भाई ये और कोई नहीं है आपके पंकज अडवाणी। पंकज अडवाणी साहब के बारे में जितनी तारीफ करो कम है। 25 बार कोई इवेंट जीत रहे हैं, सोचो कितनी काबिलियत है। तो क्या जीत रहे हैं? बिलियर्ड्स। तो बिलियर्ड्स अगर आपने सुना हो, जो स्नूकर पूल रिलेटेड गेम्स होते हैं, पूल थोड़ा सा अलग हो जाता है, बाकी बिलियर्ड्स और स्नूकर काफी सिमिलर है। तो पंकज अडवाणी साहब, बिलियर्ड्स विश्व कप का आयोजन कुआलालंपुर मलेशिया, मलेशिया की राजधानी कुआलालंपुर में हुआ, और इसके विजेता का नाम क्या है? पंकज अडवाणी। किसको हराया? वो भी भारतीय हैं, सौरभ कोठारी। क्वेश्चन आ सकता है सौरभ कोठारी कौन से गेम से संबंधित हैं?
बिलियर्ड्स से संबंधित है। पंकज अडवाणी किससे संबंधित हैं? बिलियर्ड्स से संबंधित है और 25वां इनने विश्व कप बिलियर्ड्स का जीत लिया है। बहुत शानदार बात। आओ नेक्स्ट देखेंगे, हाल ही में किस राज्य में देश के सबसे बड़े मिलेट प्रसंस्करण उद्योग का लोकार्पण किया गया है? मिलेट प्रसंस्करण का मतलब है मिलेट प्रोसेसिंग, मोटे अनाज की प्रोसेसिंग होती है। प्रोसेसिंग का क्या मतलब है, प्रसंस्करण का क्या मतलब है कि जैसे आपके पास कच्चा मोटा अनाज आया है तो उससे आपने आटा बना दिया, जैसे रागी, कोदो, कुटकी, ज्वार, बाजरा, उससे आटा बना दिया, या फिर आपने उसका सूप बना दिया, या फिर आपने उसके बिस्किट बना दिए, जो बनाए, तो ये प्रोसेसिंग जो हम कह रहे हैं। तो क्वेश्चन बोलता है किस राज्य में देश के सबसे बड़े मिलेट प्रसंस्करण उद्योग का लोकार्पण किया गया है? इसका सही जवाब है छत्तीसगढ़। थोड़ी देर पहले हमने देखा था, याद करो कि मोटे अनाज में छत्तीसगढ़ कुछ ज्यादा ही नहीं कर रहा। याद करो सबसे पहला राज्य जो कि मोटे अनाज को न्यूनतम समर्थन मूल्य पर खरीदना शुरू किया छत्तीसगढ़। और हमने एक और बात की थी कि इसको एक अवार्ड भी मिला है, वो है पोषक अनाज अवार्ड 2022। ये हमने लास्ट क्लास में डिटेल में पढ़ा था, आज हमने रिवीजन भी इसका कर लिया, ठीक है ना। तो ये हमने पूरी बात देख चुके हैं। ये सारी बातें पुरानी और आज के गांव का रिपीटेशन है, आज के हमारे इसका क्लास का रिपीटेशन है, इसमें कोई नई चीज नहीं है। छत्तीसगढ़ के कांकेर जिले में ये खुलने वाला है सबसे बड़ा प्रसंस्करण केंद्र। ये आपको छत्तीसगढ़ करंट अफेयर में भी ये बात काम में आएगी। तो कांकेर जिला में खुलने वाला है सबसे बड़ा मोटे अनाज का प्रसंस्करण केंद्र। नवंबर 2022 में कौन सा देश मालाबार नौसैनिक अभ्यास 2022 की मेजबानी करेगा? तो देखो क्वेश्चन क्या बोलता है, नवंबर 2022 में कौन सा देश मालाबार नौसैनिक अभ्यास 2022 की मेजबानी करेगा? मैं आपको बता दूं कि मालाबार अभ्यास असल में केवल शुरू में अमेरिका और भारत का अभ्यास था। कुछ सालों तक हुई, 1992 से शुरू हुई, फिर हुई 1995 में हुई, 6 में हुई, लेकिन फिर उन्नीस सौ अंठानवे में जब भारत ने परमाणु परीक्षण किया, जब अटल बिहारी वाजपेयी साहब की सरकार थी, तब अमेरिका ने हम पर प्रतिबंध लगा दी और हमारे साथ ये मालाबार एक्सरसाइज में पार्ट नहीं लेगा ऐसा बोल दिया। हमने भी बोला बाहर में जाओ, हमें कोई मतलब नहीं है भाई, हम तो हमारा अपने आप को सिक्योर करेंगे और हमें अपना रक्षा स्ट्रांग करना है, इसलिए हम तो करेंगे टेस्ट, तो हमको कोई फर्क नहीं पड़ा। लेकिन फिर आगे चल के जब स्थितियां सामान्य हुई तब हम देखते हैं कि वापस रिश्ते जब अच्छे हुए तो वापस मालाबार अभ्यास में भारत और अमेरिका फिर से अभ्यास किए और आगे चल के इसमें ऑस्ट्रेलिया और जापान भी जुड़ गए। तो अब ये कहां पर होने वाला है अगला? तो जापान में होने वाला है। शुरुआत 1992 में इंडिया और यूएस के बीच में हुई, 1998 में परमाणु परीक्षण के बाद बंद हो गया। 2014 से भारत, अमेरिका और जापान हर साल इसमें भाग ले रहे हैं और 2020 में तो ऑस्ट्रेलिया ने भी इसको अच्छे से ज्वाइन किया और 2020 में इंडिया, अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया अब मालाबार एक्सरसाइज में पार्ट लेते हैं। तो क्वेश्चन आएगा मालाबार एक्सरसाइज में कितने देश अब पार्ट लेते हैं? चार। और ये वही चार लोग हैं जिनने एक और अलायंस भी बनाए, एक और ग्रुप भी बनाए जिसको हम कहते हैं क्वाड। क्या बोलते हैं? क्वाड। असल में चाइना जो अपना, जो चाइना इतना ज़्यादा अपना पावर, अपना डोमिनेंस एग्जर्ट कर रहा है, जो इतना ज़्यादा छोटे-छोटे देशों को डरा रहा है, भारत को भी धमकियां देता है और भी देश परेशान है इससे, इसलिए ये क्वाड बना है कि भविष्य में चाइना को एक खतरा लगे कि हम चार लोग एक साथ हैं। तो मालाबार एक्सरसाइज चाइना को मुख्य रूप से डराने के लिए। तो इसमें कौन है? इंडिया, यूएस, जापान और ऑस्ट्रेलिया। इंडिया और जापान के बीच में कुछ अन्य एक्सरसाइज जो होती है उनके बारे में बात करें तो एक कुछ एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन हम लोग देख रहे हैं। तो एक होती है जिमेक्स। तो जिमेक्स क्या है?
जिमेक्स क्या है? जापान इंडिया मैरीटाइम एक्सरसाइज। तो आपको दिख रहा है जे आई से जापान इंडिया, एम से मैरीटाइम, और ये असल में ये नौसेना का अभ्यास है। इसके अलावा शिनयू मैत्री, ये वायुसेना का भारत और जापान का अभ्यास है। इसके अलावा है धर्मा गार्जियन, ये मिलिट्री एक्सरसाइज है। देखो मिलिट्री क्या होता है समझे, मिलिट्री में आपके जितने भी फोर्सेस हैं सबका कॉम्बिनेशन होता है। एक होता है आर्मी, एक होता है नेवी, एक होता है एयरफोर्स, है ना। तो सेना होता है, एक होता है नौसेना और एक होता है वायुसेना। लेकिन इन सबका कॉम्बिनेशन कर दो तो शब्द बनता है मिलिट्री। तो मिलिट्री में सब आ जाते हैं, तीनों आ जाते हैं मिलिट्री के अंदर, ठीक है ना। तो जिमेक्स नेवल एक्सरसाइज है, शिन्यू मैत्री जापान और भारत की एयरफोर्स एक्सरसाइज है, और धर्मा गार्डियन मिलिट्री एक्सरसाइज है। इसमें तीनों हिस्सा लेते हैं, नेवी, एयरफोर्स और सेना, है ना, थल सेना भी हिस्सा ले रही है। हाल ही में किसने ऑस्ट्रेलियाई विक्टोरियन प्रीमियर पुरस्कार जीता है? ऑस्ट्रेलियाई विक्टोरियन पुरस्कार जीता है दिव्यांगना शर्मा और रितिका सक्सेना दोनों ने, इसलिए इसका सही जवाब है ए और बी दोनों ने जीता है। तो देखो क्वेश्चन क्या बोलता है, ऑस्ट्रेलियाई विक्टोरियन प्रीमियर पुरस्कार किसने जीता है? दोनों ने जीता। अब ये पुरस्कार क्या है? असल में एक राज्य है ऑस्ट्रेलिया में जिसका नाम है विक्टोरिया, और यही साहित्य के क्षेत्र में अच्छा लेखन करने वालों को जाहिर सी बात है अंतर्राष्ट्रीय स्टूडेंट को पुरस्कार देता है। और इनने ये दो महिलाओं को पुरस्कार मिला है, दोनों भारत से ही संबंधित हैं, वहां पर पढ़ने गई हैं स्टूडेंट हैं, दिव्यांगना शर्मा और रितिका सक्सेना। इनको ही मिला ऑस्ट्रेलियाई विक्टोरियन प्रीमियर पुरस्कार, ये साहित्य के क्षेत्र में सम्मान दिया जाता है। आगे बढ़ते हैं, चलिए 10 October 2022 को किस एक व्यक्ति को सेवरिक्स रिक्स बैंक इकोनॉमिक्स का नोबेल पुरस्कार नहीं दिया गया? अगेन हम क्या बोल रहे हैं, जो सेवरिक्स रिक्स बैंक इकोनॉमिक्स का नोबेल पुरस्कार नहीं दिया गया है, तो किसको नहीं दिया गया है? तो किसको नहीं दिया गया है? तो भाई सही जवाब है इनको दिया गया है, डगलस डब्ल्यू डायमंड को दिया गया है, बेन एस बर्नानके को दिया गया है, फिलिप एच डायबिक को भी दिया गया। तो किसको नहीं दिया गया? डेविड कार्ड को नहीं दिया गया। तो यही लेकिन इस क्वेश्चन का सही जवाब है, क्योंकि क्वेश्चन बोलता है किसको नहीं दिया गया है, ठीक है ना। तो अब आ जाओ हम लोग इकोनॉमिक्स पर नोबेल प्राइज की चर्चा करते हैं। मैं आपको बोल बोल के कितनी बार बता के थक गया। 1901 में हम देखते हैं पांच कैटेगरी में नोबेल प्राइज दिया जाना शुरू किया गया। कौन कौन सी कैटेगरी? फिजिक्स, केमिस्ट्री, मेडिसिन, शांति और साहित्य, पीस और लिटरेचर, सही है। अच्छा, 1968 में हम देखते हैं नई कैटेगरी आई, 1968 में नई कैटेगरी आई, इसको ही हम बोलते हैं इकोनॉमिक्स के फील्ड में, अर्थशास्त्र के फील्ड में नोबेल प्राइज देना 1968 में स्थापना की गई। और पहली बार दिया कब गया? 1969 में दिया गया। 1968 में स्थापना हुई, 1969 में दिया गया। सर इसको जो आपने एक नाम बताया सेवरिक्स रिक्स बैंक पुरस्कार क्यों बोलते हैं? क्योंकि 1968 में जब स्थापना करना था तो कौन फंडिंग करेगा भाई? इससे पहले की जो फंडिंग की बात थी वो तो अल्फ्रेड नोबेल के पास जो पैसा था उसकी वसीयत से उनसे जाना था, वो हमें मालूम है। लेकिन 1968 में जब आप एक नया सम्मान ला रहे हो तो कौन फंडिंग करेगा? तो जो स्वीडन का जो स्वीडन का जो सेंट्रल बैंक है उसने बोला हम फंडिंग करेंगे। तो इस प्रकार सेवरिक्स रिक्स बैंक प्राइस इसका नाम पड़ गया। यही है नोबेल प्राइज इन इकोनॉमिक्स, यानी अर्थव्यवस्था, अर्थशास्त्र में, सॉरी अर्थशास्त्र में दिया जाने वाला, ठीक है। ये तीन लोगों को दिया गया है।
किस किस को दिया गया है? बेन एस बर्नानके, डगलस डायमंड और फिलिप डाइविक को दिया गया है। ये तीनों लोगों ने असल में बहुत ज़बरदस्त शोध किया है कि कैसे अगले कोई भी वित्तीय, कोई भी वित्तीय, कोई भी अगर दुनिया में क्राइसिस आ जाता है, फाइनेंशियल क्राइसिस आ जाता है, वित्तीय संकट आ जाता है, तो उसको कैसे रोकें। असल में 2008 में जब अमेरिका में संकट आया तो उस टाइम पे भारत का जो अर्थव्यवस्था है उस समय अमेरिका से इतना ज़्यादा जुड़ा हुआ नहीं था, तो हमको इतना फर्क नहीं पड़ा, लेकिन अब बहुत जुड़ा हुआ है। आज अगर अमेरिका में हम देखेंगे कि कोई वित्तीय संकट आएगा तो जाहिर सी बात है अमेरिकी लोग सामान खरीदना कम कर देंगे, क्योंकि कई लोगों की नौकरी चली गई होगी, कई लोगों के पास पैसा कम हो गया होगा। तो जब वो सामान खरीदना, जब उनके पास पैसा कम हो जाएगा तो हमसे सामान खरीदना कम कर देंगे। जब हमसे सामान खरीदना कम कर देंगे तो निश्चित रूप से हमारे यहाँ पे लोग जो सामान बेच रहे हैं अब उनका सामान बिक नहीं रहा है, तो यहाँ पर भी हम देखेंगे बेरोजगारी बढ़ती जाएगी। इसलिए अब दुनिया लिंक्ड है। इसलिए इन लोगों ने जो शोध किया बहुत ज़बरदस्त है, बैंकों और वित्तीय संकटों पर शोध करने के लिए इनको ये अवार्ड दिया गया है, है ना। ये भी मैंने आपको बता दिया। अच्छा, जो अब ये टोटल कितनी हो गई, छह कैटेगरी, पांच पहले हो गई थी और छठवीं 1968 में अर्थशास्त्र के क्षेत्र में जुड़ गई। टोटल छह में अब नोबेल प्राइज दिया जाता है। इनमें से कौन सा ऐसा प्राइज है जो दिया जाता है ओस्लो, जो कि नॉर्वे का कैपिटल है, तो वो कौन सा प्राइज दिया जाता है? शांति का जो नोबेल प्राइज है वो दिया जाता है ओस्लो में। आओ, हाल ही में किस राज्य की अस्मिता दोरजी ने बिना ऑक्सीजन सप्लीमेंट के मनासलू पर्वत को फतेह किया है? तो मनासलू पर्वत को फतेह किया है अस्मिता दोरजी। आइए इनको हम देख लेते हैं। तो ये है अस्मिता दोरजी और ये झारखंड से। लेकिन बड़ी बात यह कि बिना ऑक्सीजन सप्लीमेंट के, भाई जब आप नॉर्मली पहाड़ों में जाओगे ना तो आपको ऑक्सीजन की कमी फील होने लगेगी। यहां पर तो ये दुनिया की आठवीं सबसे ऊंची चोटी को फतेह की है, तो आठवीं सबसे ऊंची चोटी 8163 मीटर पर सोचो बिना ऑक्सीजन सप्लीमेंट के, निश्चित रूप से बहुत बड़ी रिस्क भी है, ऐसा नहीं करना चाहिए, मगर इन्हें कर दिखाया। अस्मिता दोरजी जमशेदपुर झारखंड से है। आ जाओ, तो अब हम लोग क्वेश्चन ऑफ द डे पर आते हैं। तो क्वेश्चन ऑफ द डे आप सभी लोगों के लिए बड़ा शानदार, पिछली बार क्वेश्चन ऑफ द डे के आप सभी लोगों ने बहुत प्यारे प्यारे जवाब दिए, इस बार भी आपको जवाब देना है। इससे आपका भी रिवीजन होता है, प्लस हम भी मोटिवेट होते हैं कि वाह कितना अच्छा बच्चे जवाब दे रहे हैं। इससे हम भी फर्दर और मेहनत करके और बेहतर बेहतर कंटेंट आपके लिए लाने के लिए प्रेरित होते हैं। तो मुझे पूर्ण विश्वास है आप इस बार भी देंगे जवाब, भले ही आपको आंसर कोई और बच्चा देख भी जाए, जैसे आपने वीडियो बाद में देखी तब तक और लोगों ने आंसर दे दिया, आप अपने लिए लिखो, जितना ज्यादा आप लिखोगे उतना ज्यादा एग्जाम में आपको रिटेन होगा। ये बचपन में भी आप सुनते होगे कि लिख लिख के याद करो बोलते थे, जितना ज्यादा टाइप करोगे लिखोगे उतना ज्यादा लॉन्ग टर्म मेमोरी में आपके रहेगा। तो जरूर इसका जवाब दीजिएगा। देखिए क्वेश्चन क्या है, हाल ही में किस राज्य में देश का पहला हिमस्खलन निगरानी रडार स्थापित किया? तो मैंने आपको बताया था हिमस्खलन याद करो यानी एवलांच। हिमस्खलन क्या?
एवलांच और भूस्खलन यानी लैंडस्लाइड, उनकी चेतावनी दे देगा एक रडार और तीन सेकंड के अंदर चेतावनी देगा। जहां से भी इसको जरा सी मूवमेंट दिखेगी कि हाँ भाई तेजी से बर्फ गिर रही है या भूस्खलन हुआ है, लैंडस्लाइड हुआ है, तुरंत हमारे लोगों को, सेना को ये इन्फॉर्म कर देगी, जिससे कई जानें बचा सकते हैं। बहुत सारे बहुत सारे हमारे सैनिक हैं जो कई बार अचानक जब हिमस्खलन वगैरह होता है तो दब जाते हैं, मृत्यु हो जाती है, तो वैसा ना हो इसलिए कौन से राज्य में ये रडार स्थापित किया है, तो याद कीजिए ये भी मैंने आपको बताया था, ये इमेज भी दिखाई थी। तो अब आपको सही जवाब बताना है, India first avalanche monitoring radar कहां पर इंस्टॉल किया, क्या हिमाचल प्रदेश, क्या लद्दाख, क्या उत्तराखंड, क्या सिक्किम? कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अब हम लोग क्लास खत्म करने से पहले एक बार तेजी से रिवाइज करेंगे आज की क्लास में हमने जो पढ़ा, तेजी से रिवाइज करेंगे और उसके बाद हम लोग फिर क्लास को वाइंड अप करेंगे। तो आइए, हमारी क्लास यहां से शुरू हुई, तो आइए, तो ये हो गया हमारा पहला क्वेश्चन। देखिए क्या क्वेश्चन था, हाल ही में गति शक्ति पोर्टल लॉन्च करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? गुजरात में गति शक्ति पोर्टल, जहां पे कंपनियां एक ही जगह पे एप्लीकेशन करके अलग अलग मिनिस्ट्री से, विभागों से क्लियरेंस ले पाएंगी और जल्दी इन्वेस्टमेंट निवेश होगा। सर्वश्रेष्ठ पुरुष गोलकीपर का सम्मान पीआर श्रीजेश, और अगर महिला पूछें तो सविता पूनिया बताएंगे। है ना, प्लेयर पूछें भारतीय पुरुषों में तो क्या बताएंगे? हरमनप्रीत सिंह। और महिला, जो महिला है वो नीदरलैंड की, तो उन पर क्वेश्चन आने की संभावना थोड़ी कम। October 2022 में किसने गेल इंडिया लिमिटेड के चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर का पदभार संभाला? संदीप कुमार गुप्ता साहब ने। ये एक महारत्न है गेल, है ना, महारत्न है गेल, है ना, और बारह महारत्न भी हैं, जो आखिरी बारहवां कौन सा था? Rural electrification corporation. किसने ईरानी कप 2022 का खिताब जीता है? शेष भारत। किसने हराया? सौराष्ट्र को हराया है। नेक्स्ट बात करें तो साहित्य का नोबेल पुरस्कार एनी एर्नॉक्स को दिया गया है। ये ये फेमिनिस्ट हैं, ये महिलाओं के अधिकारों के लिए मुख्य रूप से अपनी बातें रखती हैं। भारतीय वायुसेना दिवस आठ October, क्योंकि आठ October उन्नीस सौ बत्तीस को ही रॉयल एयरफोर्स, उस समय ब्रिटिशों का शासन था इसलिए रॉयल शब्द जुड़ा था। आगे चल के जब हम गणराज्य बन गए तो रॉयल हटा दिया, तो आठ October उन्नीस सौ बत्तीस को की स्थापना हुई थी, इसलिए आठ October को वायुसेना दिवस। एंटी डस्ट अभियान कहां पर? तो नई दिल्ली में एंटी डस्ट अभियान चलाया गया। यहां पर भाई बहुत समस्या होती है धूल की। नेक्स्ट बात करें पॉल्यूशन की, हाल ही में किसने एडवांस सुपरवाइजरी मॉनिटरिंग सिस्टम दक्ष ये लॉन्च किया है? आरबीआई ने लॉन्च किया है, ताकि गलत तरीके से और मिली भगत करके लोन ना दिया जाए, देश का पैसा कोई ना लूट के ले जाए, दूसरा विजय माल्या, नीरव मोदी पैदा ना हो। छत्तीसवें राष्ट्रीय खेलों में योगासन में स्वर्ण जीतने वाली महिला पूजा पटेल, और बहुत ज्यादा इनके नाम पे अलग अलग रिकॉर्ड है, और इन्होंने राष्ट्रीय खेल में अब क्या जीता है, योगा में क्या जीता है, स्वर्ण जीता है। नेक्स्ट बात करेंगे, नोबेल शांति पुरस्कार 2022 किसको नहीं दिया गया? प्रतीक सेना को नहीं दिया गया। किसको दिया गया है? मेमोरियल संस्थान सेंटर फॉर सिविल लिबर्टीज और जो हमारे एलेस बियालियात्स्की साहब हैं, इनको दिया गया है शांति में सम्मान, नोबेल प्राइज का शांति नोबेल प्राइज इनको दिया गया। हमारी बात हो गई है ना। क्यों दिया गया? क्योंकि बेलारूस में इन्होंने लोकतंत्र को स्थापित करने के लिए अधिकारों की बात की, लेकिन जो अलेक्जेंडर लुकाशेंको हैं उन्होंने इनको जेल में डलवा दिया। प्रतिवर्ष भारत में वन्यजीव सप्ताह दो से आठ October, ताकि जागरूकता हो किनको पेड़ पौधों का संरक्षण करने के लिए। मोढेरा गांव को देश का पहला सौर ऊर्जा संचालित गांव घोषित किया गया है। कहां पर है मोढेरा गांव? गुजरात में है। यहां पर घरों के ऊपर सोलर पैनल लगे हैं, इसके अलावा बड़े बड़े सोलर प्लांट भी बने हुए हैं, इसकी वजह से इसको ये गौरव प्राप्त हुआ है। एफ I H पुरुष प्लेयर ऑफ the year की बात करें तो हरमनप्रीत सिंह सही जवाब है।
गोलकीपर में बोलेंगे तो पीआर श्रीजेश, महिलाओं में गोलकीपर में सविता पूनिया, पुरुषों में सर्वश्रेष्ठ प्लेयर हरमनप्रीत सिंह, महिलाओं में सर्वश्रेष्ठ प्लेयर हैं फेलिस एल्बस। लेकिन इतना आ, कोशिश करना ये तो आप याद करो ही, फेलिस एल्बस याद हो पाए तो अच्छी बात है। भारत की मुमताज खान को rising star of the year का सम्मान मिला है। नेक्स्ट बात करें तो वर्ल्ड बिलियर्ड चैंपियनशिप में 25वीं बार कौन जीता है भाई? ये इसका विश्व कप पंकज अडवाणी साहब जीते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो सबसे बड़े मिलेट प्रसंस्करण उद्योग छत्तीसगढ़ में मिलेट में बहुत ज्यादा काम हो रहा है। छत्तीसगढ़ को पोषक अनाज अवार्ड भी मिला है और न्यूनतम समर्थन मूल्य पर मोटे अनाज को खरीदने वाला पहला राज्य भी छत्तीसगढ़ है। मालाबार नौसैनिक अभ्यास की अगले साल, मतलब ये इसी साल अगली बार कह रहा हूं, यानी किसको मेजबानी करनी है तो नवंबर 2022 में ये मेजबानी किसको करनी है? जापान को करनी है। और मालाबार एक्सरसाइज उन्नीस सौ बयानवे में भारत और रूस के बीच में शुरू हुई थी। नेक्स्ट बात करें तो ऑस्ट्रेलियाई विक्टोरियन प्रीमियर पुरस्कार किसने जीता है? रितिका सक्सेना और दिव्यांगना शर्मा दोनों ने ये पुरस्कार जीता है। क्यों जीता है? इन्होंने साहित्य के क्षेत्र में अच्छा काम किया है, इसलिए इनको ये सम्मान मिला है। ये ऑस्ट्रेलिया में एक राज्य है विक्टोरिया, वो ये सम्मान देता है। सेवरिक्स रिक्स बैंक यानी इकोनॉमिक्स का नोबेल प्राइज पुरस्कार किसको नहीं दिया गया है? डेबिट कार्ड को नहीं दिया गया है, बाकी इन तीनों लोगों को दिया गया है। इन तीनों ने क्या किया है? बैंकों और जो वित्तीय संकटों पर जो इन्होंने जबरदस्त शोध किया ताकि अगला कोई वित्तीय संकट ना आए, कैसे उससे बचें। Ben S Bernanke, Douglas Diamond और फिलिप डाइविक को इसलिए सम्मान दिया गया है। नेक्स्ट बात करेंगे, नेक्स्ट बात देखो, अस्मिता दोरजी ने बिना ऑक्सीजन सप्लीमेंट के मनासलू पर्वत को फतेह किया। ये कहां से है? ये झारखंड से। बहुत बड़ी बात है, बिना ऑक्सीजन सप्लीमेंट के पार कर दिया है इनने। फिर हमने क्वेश्चन ऑफ द डे देखा, जो आपको जवाब देना है। क्वेश्चन ऑफ द डे एक बार आप लोग फिर देख लो। मुझे उम्मीद है आज की क्लास आपको बहुत अच्छी लगी होगी, तो जरूर बताइएगा कि आपको क्लास कैसी लगी। इसके अलावा कॉमेंट सेक्शन में क्वेश्चन ऑफ द डे का भी जवाब आपको देना है। चलें तो इंडिया का पहला ये एवेलांच सर्वेलेंस रडार कहां पर लगा हुआ है, है ना, ये एवेलांच के बारे में इंफॉर्मेशन दे देगा, इसका जवाब आप लोग दीजिएगा। मुझे उम्मीद है आपको क्लास अच्छी लगी। जरूर अपने सजेशन, फीडबैक या कुछ भी बात हो, इंप्रूवमेंट की बात हो, आप बता सकते हैं। चलें तो अब हम लोग इस वीडियो को यहीं वाइंड अप करते हैं। आप सभी बच्चे जा सकते हो। Okay, bye bye, thank you, tata, see you again.